नमस्कार, स्वागत है आप सभी का CNBC Awaaz पर। आप देख रहे हैं Khiladi No. 1। आज गुरुवार का सत्र यानी कि वीकली एक्सपायरी का दिन है और मार्केट में आज क्या मोमेंटम देखने को मिल रहा है वो आपकी स्क्रीन पर लेकर आएंगे। पहले तो निफ्टी नीचे नीचे खुले, निचले लेवल से एक रिकवरी देखने को मिल रही है। पॉजिटिव टेरिटरी में ट्रेड साफ बनता हुआ दिखाई देगा आपको, हल्का ही सही लेकिन चौबीस छह सौ के ऊपर इस समय इंडेक्स ट्रेड कर रहा है। निफ्टी बैंक आपकी स्क्रीन पर लेकर आते हैं क्योंकि निफ्टी बैंक भी आज intraday में अच्छी मार खा रहा था, यहां पर भी डे लो से दरअसल रिकवरी आई है। अब छत्तीस पॉइंट का इजाफा देखने को मिला है, लेकिन जो मिड कैप स्टॉक्स है उनका हाल बेहाल है, करीब आठ सौ अंकों का नुकसान। आज जो भी बिकवाली आई है वो बेसिकली आई है, ये इम्पोर्टेड नर्वसनेस है क्योंकि अमेरिकी markets में हमने देखा कल का सत्र गहरा सेल ऑफ वाला था, नैस्डैक में हमने देखा है भारी बिकवाली का दबाव और उसी तर्ज पर ग्लोबल markets यानी कि एशिया फिसलता हुआ और भारतीय बाजारों में भी दबाव बना। एडवांस डिक्लाइन रेशियो अभी भी नेगेटिव साइड पर है क्योंकि mid cap stocks under perform कर रहे हैं और बैंक निफ्टी तो स्ट्रगल ही कर रहा है। तो मार्केट है वॉलेटाइल और वॉलेटिलिटी थोड़ी सी बढ़ गई है आज ग्लोबल markets के चलते। याद रखिएगा अगले हफ्ते बड़े इवेंट से पहले भी मार्केट थोड़ा सा कंसोलिडेट करता दिखाई दे सकता है। ऐसे में हमारे जानकारों की क्या रणनीति रहेगी, किस तरह के ट्रेड्स पर ये फोकस करेंगे, सब पर होगी बातचीत। पहले देख लेते हैं आज कौन से आ, क्या रिटर्न्स बने हैं आ, और जो ट्यूसडे को ट्रेड्स कैरी किए गए थे उनमें से आज कौन लीड कर रहा है। तो पंकज लीड कर रहे हैं छह परसेंट के रिटर्न्स के साथ, ब्रिजेश साढ़े चार परसेंट के रिटर्न्स कमाते हुए, ओम ने फिर नेगेटिव रिटर्न करीब माइनस फाइव परसेंट के आसपास का दिखाया है। आ, टॉप कॉल्स पर मैं आऊंगी, लेकिन पहले मार्केट को कैसे पढ़ा जाए और इस बिकवाली में क्या करना चाहिए। चौबीस छह सौ अब स्क्रीन पर टेस्ट हो रहा है। ब्रिजेश, अप्रोच क्या रहेगी?
मॉर्निंग मैडम। सो बेसिकली मेरा व्यू मार्केट में मुझे लगता है आज एक्सपायरी है तो एक्सपायरी के चलते थोड़ा सा सेलिंग प्रेशर निफ्टी में देखने को मिल रहा है, बट देन कहीं ना कहीं सपोर्ट है। 24,500 का एक बेस मुझे लगता है वो इतना आसानी से नहीं तोड़ेगा। रेंज ही है 24,500 से 24,600, ये 100 पॉइंट का ही रेंज मैं एक्सपेक्ट कर रहा हूँ। ज्यादा नेगेटिव नहीं, मैक्सिमम अभी एक 20-25 पॉइंट माइनस है तो हो सकता है और एक 50 पॉइंट का नेगेटिविटी मार्केट में, यानी करीब 70-80 पॉइंट नेगेटिव क्लोज हो सकता है। तो थोड़ा सा साइडवेज टू नेगेटिव व्यू है intraday के पर्सपेक्टिव से। डायरेक्शनली मेरा व्यू अभी भी पॉजिटिव है। मुझे लगता है कि वापस हो सकता है कि एक्सपायरी, मंथली एक्सपायरी चलते चलते हम 25,000 के पास इजीली चले जाएंगे, but day specifically range bound 24,500 से 24,600 के बीच में विथ स्लाइटली नेगेटिव बायस।
थोड़ा सा नेगेटिव बायस, नेगेटिव बायस पंकज आपको भी अगर दिख रहा है तो क्या कुछ मंदी के सौदों का साथ लिया जाए?
जी exactly Harshada ji, good morning and good morning everyone. Harshada ji, जहां तक निफ्टी का सवाल है और बैंक निफ्टी का अगर आप कंपेयर करते हैं तो इनसाइड बार का कहीं पे भी वायलेशन नहीं दिख रहा है। जो एक घंटे की जो कैंडल है उसी दायरे के अंदर मार्केट कारोबार कर रहा है। मुझे लगता है कि मार्केट के अंदर प्रेशर बहुत क्लियरली विजिबल है और मैं मंदी के सौदों के साथ में जाना पसंद करूंगा।
ओम, आपकी अप्रोच क्या रहेगी?
जी गुड मॉर्निंग हर्षद जी और गुड मॉर्निंग सभी को। यहाँ पे हमने जैसे कि मंडे के सेशन में बात किया था कि बाईस चौबीस हजार पाँच सौ का इंपॉर्टेंट सपोर्ट है तो वो अभी भी सस्टेन कर रहा है। अगर हम आज की बात करें तो मोस्टली ये रेंज बाउंड मार्केट रहने वाली है और निफ्टी और बैंक निफ्टी दोनों, और स्मॉल कैप ऑलरेडी जैसे कि बहुत ज़्यादा सेलिंग प्रेशर और स्मॉल मिड कैप में भी देखने को मिला, तो मोस्ट मोस्ट प्रोबेबली हमारा पिक जो लार्ज कैप्स और जो अच्छे एफएमसीजी या फार्मा सेक्टर से हो सकता
तो कुछ डिफेंसिव ट्रेड्स आप ओम आइडेंटिफाई करेंगे। लेकर आते हैं स्क्रीन पर हमारे जानकारों के पहले टॉप कॉल्स, वो स्टॉक्स जो सबसे ज्यादा कमाई करके गए हैं, और फिर आज कौन से ट्रेड्स पर ये फोकस करेंगे उसकी बातचीत होगी। एक तो ब्रिजेश का कल्याण ज्वेलर्स करीब दो परसेंट के रिटर्न्स कमा कर गया और वर्धमान टेक्सटाइल एक विनर था पंकज के Portfolio में। आज नए ट्रेड्स क्या रहेंगे वो आपकी स्क्रीन पर लेकर आते हैं। ब्रिजेश का कोल इंडिया और एलेम्बिक फार्मा दोनों में आज सुबह की बिकवाली में स्टॉप लॉस ट्रिगर हो चुका है, तो ब्रिजेश पहला ट्रेड आज का क्या होगा?
uh, या मैडम मैं इंडिया सीमेंट पे लॉन्ग जाना चाहूँगा। एक मोमेंटम ट्रेड है, तीन सौ थ्री थर्टी एट के आसपास ट्रेड कर रहा है। uh, थोड़ा सा स्ट्रक्चर उसका पॉजिटिव है। इसका जो स्टॉप लॉस है दस पॉइंट का स्टॉप लॉस लूँगा मैं यहाँ से, थ्री ट्वेंटी एट का स्टॉप लॉस रहेगा और थ्री सिक्सटी फाइव के टारगेट्स। ये आज का intraday नहीं होगा, तीन चार दिन शायद लग सकते हैं। मुझे डायरेक्शनली लगता है कि इंडिया सीमेंट वहाँ तक जा सकता है।
ओके, तो तीन चार दिनों का ट्रेड है ये, तीन सौ पैंसठ के टारगेट के लिए तेजी कीजिए, 328 आपके लिए स्टॉप लॉस का काम करेगा। ओम के Portfolio में ओरेकल फाइनेंस का stock अभी भी बरकरार है, एनएचपीसी में एग्जिट किया था इन्होंने पिछले सत्र में। ओम बताइए नया ट्रेड आप क्या जोड़ रहे हैं? आई थिंक एलआईसी भी आप होल्ड कर रहे हैं, करेक्ट?
है। जी, जी।
हाँ, तो आज नया क्या जोड़ रहे हैं?
आ, जी मेरा यहाँ पे आ, पिक रहेगा टाटा कंज्यूमर, जो कि 1178 के अप्रॉक्स अभी यहाँ पे भाव चल रहा है। तो इसका स्टॉप लॉस हम रखेंगे 1160 और टारगेट रहेगा 1215।
ओके, तो ये टाटा कंज्यूमर में एक ट्रेड आता हुआ इस समय आपकी स्क्रीन पर 1177 तक का ट्रेड है। टारगेट स्टॉप लॉस आपकी स्क्रीन पर आएगा, 1215 के लिए एक मौका और 1160 आपके लिए स्टॉप लॉस का काम करेगा। पंकज ने वैसे हिंट दे दिया है कि कुछ मंदी के सौदों पर फोकस करेंगे। इनका Portfolio पहले देख लेते हैं। कैनफिन होम्स एग्जिट किया है और वर्धमान टेक्सटाइल भी इन्होंने पिछले सत्र में एग्जिट किया। पंकज बताइए क्या ट्रेड है?
एस्कॉर्ट्स के अंदर एक कल का जो लो है उसको ब्रेक कर चुका है, काफी अच्छे खासे वॉल्यूम्स के साथ में इसके अंदर एक सेलिंग प्रेशर विटनेस हो रहा है। मुझे लगता है कि 3931 की लेवल से एस्कॉर्ट्स में एक सेलिंग की सलाह बनेगी, जिसका स्टॉप लॉस रहेगा 3980 का और टारगेट जो है वो 3780 के देखने मिल सकते हैं। हो सकता है कि इसको 2-3 दिन लगे, लेकिन जरूर ये शॉर्ट कैंडिडेट बनता है यहाँ पे।
सेल साइड का एक ट्रेड इस समय एस्कॉर्ट्स कुबोटा चौरानवे रुपए की गिरावट दिखा रहा है, ढाई परसेंट नीचे है, थर्टी सेवन एटी तक फिसल सकता है, शॉर्ट कीजिएगा और थर्टी नाइन एटी का स्टॉप लॉस रखना है। एक एक ट्रेड हमारे जानकार और जोड़ पाएंगे दोनों, ब्रिजेश और पंकज उस पर आएंगे, लेकिन फिलहाल एक छोटा ब्रेक। ब्रेक के बाद डीबी कॉर्प के मैनेजमेंट से भी बातचीत होगी। क्यू वन इनके लिए मजबूत रहा है, लेकिन बाकी साल के लिए क्या तैयारी है उस पर अग्रवाल साहब को जोड़ेंगे आगे। आप देख रहे हैं Khiladi No. 1. वाकई में एक छोटे से ब्रेक के बाद हम वापस आए हैं। हमारे जानकार आगे ट्रेड्स देंगे, लेकिन नतीजों का सीजन है और डीबी कॉर्प के नतीजे आ चुके हैं, जहां पर हमने देखा है पहले तिमाही अच्छी तिमाही रही है, मुनाफे में 50% का इजाफा, आय 6% बढ़ी, मार्जिन्स देखिए 21% के मार्जिन्स 28% पर आए, यानी कि 700 बेसिस पॉइंट का इजाफा रहा। एडवर्टाइजिंग रेवेन्यू में बढ़त देखने को मिली है, उसकी मदद काफी मिली है। हमारे साथ का कंपनी के प्रमोटर और डायरेक्टर गिरीश अग्रवाल जुड़ गए हैं। गिरीश जी, स्वागत है आपका। ये Q1 I think clear reflection है कि इलेक्शन सीजन में कितनी एडवर्टाइजिंग रेवेन्यू मीडिया कंपनियां कमा लेती हैं। अगर उस पर ज्यादा उल्लेख करें, क्योंकि I am guessing उसी ने ड्राइव किया इस क्वार्टर को।
देखिए, ये Q1 नहीं है। अगर आप मेरे पिछले 11 क्वार्टर देखें तो company has been showing the growth in last 11 quarters just like this. और आपका कहना कुछ हद तक सही है कि इलेक्शन की वजह से ओवरऑल मार्केट में, तो मैं आपको थोड़ा सा करेक्ट करना चाहूंगा। आपने जो बोला कि मीडिया कंपनी कमा लेती है इलेक्शन की वजह से, तो वो पॉलिटिकल पार्टीज पेमेंट नहीं कर रही है हमको। हमारे को हो रहा है एडवांटेज कि जो पॉलिटिकल पार्टीज मार्केट में कंज्यूमर को, वोटर्स को लुभाने के लिए जो एडवांटेज देते हैं, उससे उस कंज्यूमर की डिस्पोजेबल इनकम बढ़ती है। तो वो जाके गाड़ियां खरीदता है, स्कूटर खरीदता है, मकान खरीदता है, ज्वेलरी खरीदता है, और ये सारी कंपनियां उसके लिए एडवर्टाइज करती हैं। तो it is not that any political party is favouring any media house, it is that these political parties are increasing the money flow in the market, all governments, and that advantage come to us.
Okay, so will this advantage stay for the rest of the year? क्योंकि इस बारी 8% की एडवर्टाइजिंग रेवेन्यू ग्रोथ देखने को मिली है, आ, क्या ये बरकरार रह पाएगी?
मुझे लगता है ये जो बजट 23 तारीख को आएगा उसमें सरकार पूरा प्रयास करेगी कि बजट से थोड़ा सा देश में कंजम्पशन का माहौल और बने, क्योंकि हम पिछले कुछ सालों से सुन ही रहे हैं कि रूरल कंजम्पशन डाउन है, तो सरकार के लिए बहुत जरूरी है कि रूरल कंजम्पशन, सेमी अर्बन कंजम्पशन को बढ़ाया जाए और आई थिंक सरकार उसके लिए प्रयास करेगी तो उसका एडवांटेज सारी कंपनीज को मिलेगा और उसकी एडवर्टाइजिंग बढ़ेगी तो मीडिया को भी एडवांटेज मिलेगा।
इस समय आपको फीलर्स क्या मिल रहे हैं, खासतौर से जब आप एफएमसीजी क्लाइंट से बात करते होंगे जो शायद आपके आ, आ, मीडिया आपके मंच से आ, अपने ग्राहकों को तक पहुँचना चाहे, क्योंकि अब तक जो भी अपडेट्स आए हैं या आज एशियन पेंट की बात करें, उन्होंने कहा रूरल डिमांड में पिकअप देखने को मिला है स्पेशली जून ऑनवर्ड्स। क्या ये एक बड़ा स्पेंड देखने को मिल सकता है एफएमसीजी कंपनियों की तरफ से इस बारी या टू व्हीलर कंपनियों की तरफ से?
मुझे मुझे लगता है एफएमसीजी से ज्यादा हम लोग कंसर्न है two wheeler real estate education, क्योंकि मेरी टोटल रेवेन्यू का सिर्फ चार परसेंट एफएमसीजी से आता है तो मेरे लिए बहुत क्रिटिकल नहीं है, लेकिन automobile, real estate, jewellery, education ये मेरे लिए इंपॉर्टेंट है और इन सब कैटेगरीज में थोड़ा सा मुझे लगता है कि माहौल बन रहा है और ये बजट पे सब नजर लगाए हुए हैं और बजट उनके मनमाफिक हुआ तो एक बहुत बड़ा एडवांटेज पूरे देश को मिलेगा और हमको ही मिलेगा।
जी आ, मैं आपके मार्जिन्स पर आना चाहूँगी क्योंकि इस बारी भी मार्जिन्स में एक एक्सपोनेंशियल ग्रोथ देखने को मिली है। ट्वेंटी वन परसेंट के मार्जिन्स आप अट्ठाईस परसेंट पर लाए हैं, तो पहले तो क्या ये सस्टेनेबल है और क्या ये न्यूज़प्रिंट की कीमतों में जो कमी देखी गई उसी का फायदा है या फिर कोई और फैक्टर भी है गिरीश जी?
दोनों फायदे हैं, न्यूज़प्रिंट की कमी हुई और एडवर्टाइजिंग में ग्रोथ हुआ, तो इसलिए ये मार्जिन बने हैं। और आगे चल के भी अगर ये दोनों फैक्टर कंटिन्यू रहते हैं, क्योंकि न्यूज़प्रिंट कमोडिटी है, ऊपर नीचे होता रहता है, मेरे कंट्रोल में किसी और के कंट्रोल में नहीं है, लेकिन अभी जो लग रहा है कि अगले दो तीन क्वार्टर तक न्यूज़प्रिंट में कोई बहुत ज्यादा बढ़ोतरी दिख नहीं रही, दो चार परसेंट की बढ़ोतरी हो सकती है तो, लेकिन कोई बहुत गजब की बढ़ोतरी नहीं दिख रही है, तो मुझे लगता है ये जो मार्जिन है ये आगे चल के भी कंटिन्यू होने चाहिए।
ये बताइएगा सर्कुलेशन में कुछ पिकअप के आसार बनेंगे क्या गिरीश जी आगे, क्योंकि मेरे पास जो नंबर है वहाँ पर हल्का सा दबाव या फ्लैटिश आप कह सकते हैं, आ, तो इसे इम्प्रूव कैसे करेंगे आप?
करेक्ट। पिछले तीन साल से न्यूज़प्रिंट की प्राइसेस इतनी ज्यादा थी कि हम लोग सर्कुलेशन की तरफ फोकस नहीं कर रहे थे।
हम्म।
अब मुझे लगता है भास्कर ही नहीं बाकी हिंदुस्तान के सारे अखबार ये प्रयास करेंगे कि चूंकि न्यूज़प्रिंट प्राइसेस कम है कि सर्कुलेशन में बढ़ोतरी हो, और हम लोग भी काफी प्रयास कर रहे हैं और हमें उम्मीद है कि इस साल सर्कुलेशन में ग्रोथ आनी चाहिए।
टारगेट लेकर आप चल रहे हैं क्या सर्कुलेशन के लिए?
हाँ जी, बहुत सारे प्रयास कर रहे हैं हम लोग, रीडर्स स्कीम लगा रहे हैं, सर्वेस कर रहे हैं, तो काफी वर्किंग कर रहे हैं, तो उसका एडवांटेज मिलेगा, बिल्कुल मिलेगा।
आ, ये बताइए डिजिटल डीबी ग्रुप के लिए किस तरह से परफॉर्म कर रहा है, आ, कितना कमाई का हिस्सा आगे यहाँ पर आएगा? क्या आप you know कई सारे डिजिटल प्लेटफॉर्म्स पर आप जाएँ तो अगर आपको कोई अच्छा आर्टिकल लगे तो वहाँ पर एक पेवॉल आ जाती है, क्या कुछ वैसे प्रयास होंगे, क्या वहाँ से भी एक रेवेन्यू स्ट्रीम उभर कर आएगी?
देखिए, अभी हमारा डिजिटल में एक ही फोकस है कि कंज्यूमर हमें ज्यादा से ज्यादा पढ़े और ज्यादा से ज्यादा लोग हमको पढ़ें।
हम्म।
आज की तारीख में तकरीबन एक करोड़ अस्सी लाख लोग हमारे साथ डिजिटल पे मंथली आते हैं, हमारा जो ऐप है उसके ऊपर, और लगभग लगभग 12 से 14 मिनट हमको देते हैं। तो हमारे लिए ये बहुत बड़ा अचीवमेंट है और हमारे को टारगेट ये है कि ये एक करोड़ अस्सी लाख है, ये नंबर तीन करोड़ तक पहुंचे।
हम्म।
और मोनेटाइजेशन जो बात है वो आगे एक बार नंबर आ जाएगा, फिर तब डिसाइड करेंगे कैसे करना मोनेटाइज।
इन आंकड़ों में रेडियो प्लेटफॉर्म का कितना योगदान है गिरीश जी?
रेडियो में इस बार छह परसेंट की ग्रोथ है और चौंतीस परसेंट का उनका एबिडा मार्जिन है, तेरह परसेंट का रेडियो का एबिडा है हमारा।
हम्म।
तो ओवरऑल में देखिए प्रिंट जो है आज की तारीख में बानवे परसेंट के आसपास है, चार पांच परसेंट पे हमारा रेडियो है और डिजिटल तो अभी सिंगल डिजिट पे खड़ा हुआ है।
जी। हम्म। तो जब आपके पास एडवर्टाइजिंग रेवेन्यू आता है फिर ये लार्जली I am assuming फिर प्रिंट की तरफ ही ज्यादा लोग पुश कर रहे हैं।
बिल्कुल, प्रिंट में बहुत बहुत ग्रोथ है, अच्छी खासी ग्रोथ है। और खास करके जो आपने देखा ना पिछले तीन चार साल में जो एक क्रेडिबिलिटी का माहौल बना, तो उसमें प्रिंट को बहुत एडवांटेज मिला। क्योंकि क्या हुआ, बाकी अन्य जो माध्यम है, सोशल मीडिया या और दूसरे भी जो माध्यम है, उस पर क्रेडिबिलिटी का बहुत इश्यू आ गया। तो लोगों को डर लगने लगा कि हम जो सुन रहे हैं, देख रहे हैं, वो भरोसे वाली चीज है कि नहीं है।
हम्म।
इसलिए पढ़ने की तरफ रुझान बढ़ गया कि पढ़ के भरोसा हो जाता है कि हमने खुद पढ़ा है।
सर्कल ऑफ लाइफ है, पहले रील्स पर लोग भरोसा कर रहे थे, आजकल अखबारों पर भरोसा कर रहे हैं, लेकिन आइदर वेज वो मीडिया जगत के लिए अच्छा है और ऑफ कोर्स आपकी कंपनी के लिए भी। बहुत बहुत शुक्रिया गिरीश जी हमारे लिए समय निकालने के लिए and good luck for the remaining F I twenty five.
Thank you very much.
तो stock आपके सामने करीब आधे परसेंट के गेंस पर एडवर्टाइजिंग रेवेन्यू में अच्छी खासी बढ़त देखने को मिली है और मार्जिन में खासा सुधार नजर आया है, उसका फायदा दरअसल कंपनी के हाथ लगता हुआ इस तिमाही में। चलिए एक काम करते हैं, एक और ब्रेक लेंगे। ब्रेक के बाद Portfolio आपकी स्क्रीन पर लेकर आएंगे हमारे जानकारों की तरफ से। एक एक ट्रेड आया है, क्या एक और ट्रेड इस समय जोड़ेंगे या नहीं, उस पर होगी बातचीत। आप देख रहे हैं Khiladi No. 1, हमारे जानकारों ने एक एक ट्रेड दिया है, क्या एक और ट्रेड इस समय आइडेंटिफाई हुआ है? ब्रजेश बताइए, कुछ निकला?
अ, हाँ मैडम, अ, चोला फाइनेंस पे एक ट्रेड है जहाँ पे काफी अच्छा मोमेंटम है। अ, काफी तीन चार दिन से मैं इसको वॉच कर रहा हूँ। डेटा थोड़ा सा स्ट्रांग बनता हुआ नजर आ रहा है। चौदह सौ रुपए के ऊपर काफी अच्छे पोजीशंस बने हैं, तो मुझे लगता है कि एक आउट परफॉर्मर हो सकता है। अ, ये करंट प्राइस में इसमें बाय होगा। इसका जो स्टॉप लॉस है मैं चौदह सौ का लेना चाहूंगा, फोर्टीन हंड्रेड का, और जो टारगेट है फोर्टीन एटी, चौदह सौ अस्सी।
1480 के लिए मौका चोला इन्वेस्टमेंट में, आ, ये आप तेजी की पोजीशन लेकर चलेंगे। 1410 आपके लिए स्टॉप लॉस का काम करेगा। यह है फिलहाल आपके लिए ट्रेड। पंकज, एक जगह आपके Portfolio में भी है खाली, कुछ है ट्रेड?
जी मैं थोड़ा बाइंग साइड में देख रहा हूँ, ब्रेकआउट कंफर्मेशन का वेट कर रहा हूँ, बस उसके लिए आ, मैं रुकना चाहूँगा।
ओके, तो थोड़ा टाइम लेंगे। और ओम का Portfolio तो भरा हुआ है, वहां पर कोई चेंज नहीं है। चलिए सारे ट्रेड्स आपकी स्क्रीन पर लेकर आते हैं, किसने क्या दिया, किस तरह के रिटर्न्स बन रहे हैं वो आपको पता लगेगा। ओम मेहरा ने ओरेकल फाइनेंशियल सर्विसेज सोमवार से कैरी किया है, ग्यारह आठ सौ के आसपास का टारगेट, आ, ये दस आठ सौ चौहत्तर पर ट्रेड करता हुआ। L I C twelve thirty के टारगेट के लिए कैरी कर रहे हैं और टाटा कंज्यूमर प्रोडक्ट जोड़ा है, बारह सौ पंद्रह टारगेट है, ग्यारह सौ साठ का स्टॉप लॉस रहेगा। रिटर्न्स की स्थिति क्या है? ओरेकल फाइनेंस ड्रैग कर रहा है, एल I C drag कर रहा है, टाटा कंज्यूमर में भी थोड़ा सा दबाव बना हुआ है। अब आइए आप पंकज के Portfolio पर, तो पंकज ने कहा एक शेयर जोड़ेंगे बाद में, एक फिलहाल आया एस्कॉर्ट्स कुबोटा, सेल साइड का ट्रेड 3780 का टारगेट है, 3980 का स्टॉप लॉस रहेगा। रिटर्न्स यहाँ पर 0.27% के बनते हुए। अब आएंगे हम ब्रिजेश के Portfolio पर, तो दो नए ट्रेड्स हैं ब्रिजेश के, एक तो इंडिया सीमेंट 365 टारगेट, 328 का स्टॉप लॉस, और चोला इन्वेस्टमेंट इन्होंने दिया है 1480 का टारगेट, 1400 का स्टॉप लॉस रहेगा। रिटर्न्स की स्थिति ऐसी बन रही है कि लगभग एक परसेंट से ज़्यादा, एक परसेंट तक की कमाई इंडिया सीमेंट करके दे रहा है। चोला इन्वेस्टमेंट अभी अभी आया तो वहां पर ज़्यादा कुछ रिटर्न्स फिलहाल बने नहीं हैं। ओवरऑल मुनाफे का मीटर क्या कह रहा है, किसके पक्ष में है, तो अब देखिए पंकज 6.73% के रिटर्न्स पर स्टडी है, ब्रिजेश के रिटर्न्स 4.2% पर, ओम के रिटर्न्स कुछ और नेगेटिव में फिसलते हुए क्योंकि इनके दो ट्रेड्स परफॉर्म नहीं कर रहे हैं, साढ़े सात परसेंट का नुकसान यहाँ पर बन रहा है। यह है आपके लिए ताज़ा तस्वीर Khiladi No. 1 की। चलिए लेकर आएंगे मार्केट का हाल। मिड कैप की स्थिति देखिए, मिड कैप नर्वस करेगा और मार्केट को एक बार फिर ये ड्रैग कर रहा है। 900 पॉइंट का करेक्शन लगा था कि कुछ रिकवरी आ रही है, लेकिन मिड कैप में बिकवाली बढ़ी और अब देखते ही देखते निफ्टी भी 70 पॉइंट गवा चुका है। निफ्टी बैंक अब 135 पॉइंट नीचे। याद रखिएगा कार्यक्रम की शुरुआत में हम 36 पॉइंट ऊपर थे निफ्टी बैंक में और ये फिर तेजी से टूटता हुआ। इस घंटे के अगर मैं आपको बताऊं लूजर्स में एक तो L T I Mindtree screen पर रखिएगा, ये अभी भी पॉजिटिव टेरिटरी में है लेकिन ऊपरी लेवल से इसने कुछ अपनी पोजीशंस हल्की कर ली है। नेस्ले में बिकवाली बढ़ी है, टाटा कंज्यूमर में भी बिकवाली बढ़ी है, इसीलिए वो ओम का Portfolio अंडर परफॉर्म कर रहा है। लेकिन जो फ्रेश साइड की बिकवाली आ रही है ना, एक तो आयशर मोटर्स में, हीरो में है, तो ये सारे वो दिग्गज काउंटर्स हैं जहां पर हम देख रहे हैं बिकवाली की पोजीशन बढ़ती हुई। एक बार निफ्टी बैंक के कंट्रीब्यूटर्स आपकी स्क्रीन पर रख देंगे क्योंकि एचडीएफसी बैंक आधे परसेंट का दबाव अपना बना रहा है, लेकिन बाकी स्टॉक्स के हाल क्या हैं वो मैं आपको दिखाना चाहती हूँ। अब एक्सिस बैंक में बिकवाली बढ़ने लगी है तो एचडीएफसी के साथ कोटक और उसके बाद आप देखिए बैंक ऑफ बड़ौदा और एक्सिस जो अभी अभी मैंने मेंशन किया, ये ड्रैग कर रहे हैं, ये नीचे खींच रहे हैं। एसबीआई का साथ है मामूली बढ़त वहां पर, फेडरल बैंक, इंडसइंड बैंक और आईसीआईसीआई बैंक। तो ये फिलहाल कश्मकश है कि किस तरफ स्थिति बनेगी।
इस समय ऐसा ही लग रहा है कि ये बिकवाली थोड़ी सी और बढ़ती हुई दिखाई देगी, जिस तरह का मूड माहौल सुबह से बना है। तो जो रिकवरी आई वो फेल हुई, अब हम फिर स्लाइड करते हुए लेंगे इस मोड़ पर। चलिए छोटा सा ब्रेक, ब्रेक के बाद पूरा फोकस रहेगा कमोडिटी मार्केट के एक्शन पर। मनीषा गुप्ता देंगी आपका साथ, आप बने रहिए CNBC Awaaz पर।